एक सौ इक्यावन से। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन है दोस्तों, यहाँ पे आपको फिल करना है। नियमों का एक स्थापित समूह है जो यह निर्धारित करता है कि एक ही संजाल में विभिन्न उपकरणों के बीच डेटा को किस प्रकार प्रसारित किया जाए। अनिवार्य रूप से यह संयोजित उपकरणों को आपस में संचरण करने देता है, भले ही उनकी आंतरिक प्रक्रियाओं, संरचना या अभिकल्प में कोई अंतर हो। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का आपको राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option B network protocol. Option B यहाँ पर राइट जवाब बनेगा। नेटवर्क प्रोटोकॉल स्थापित नियमों का सेट है जो यह निर्धारित करता है कि एक ही नेटवर्क में विभिन्न उपकरणों के बीच डेटा कैसे प्रसारित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन है, इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है, इनमें से कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टीसीपी आईपी, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल टीसीपी आईपी है। टीसीपी आईपी का पूरा नाम ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल एवं इंटरनेट प्रोटोकॉल है। एच टी एम एल का पूरा नाम की यदि हम बात करें दोस्तों, option C hypertext markup language है। इसका प्रयोग वेबसाइट बनाने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन है, निम्न में से कौन सी निम्न पावर लोकल एरिया वायरलेस संचार तकनीक है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा Ethernet. Ethernet local area network पर कार्य करने वाली वायरलेस संचार तकनीकी है। इसकी अभिकल्पना उन्नीस सौ तिहत्तर में बॉब रॉबर्ट मेटकाफ ने की थी। मेटकाफ, ध्यान रखिएगा, मेटकाफ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन है दोस्तों, इंटरनेट में प्रोसेस टू प्रोसेस संचार के लिए निम्न में से कौन से प्रोटोकॉल प्रयोग होते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option D transport layer protocol. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन है दोस्तों, माफ कीजिएगा, टीसीपी का पूर्ण रूप, पूर्ण स्वरूप क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा option C transmission control protocol. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन है, एक भौतिक स्थान जैसे भवन, कार्यालय या घर में एक साथ जुड़े उपकरणों का एक संग्रह है। यह छोटा सा बड़ा हो सकता है, छोटा या बड़ा हो सकता है, जिसमें एक उपयोगकर्ता के साथ एक गृह संजाल होम नेटवर्क से लेकर एक कार्यालय या विद्यालय में हजारों उपयोगकर्ताओं और उपकरणों के साथ उद्यम संजाल हो सकता है। इनमें से आपको बताना है, तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए लाइन, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लोकल एरिया नेटवर्क एक computer नेटवर्क है जो सीमित क्षेत्र जैसे निवास, स्कूल, भवन, प्रयोगशाला, कार्यालय के भीतर कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन है, वेब विकास में एक प्रकार का वेब अनुप्रयोग है जो एकल चित्रात्मक अंतरा फलक में प्रदर्शित एकल नवीन सेवा का सृजन करने के लिए बहुत सेवाओं को संयोजित करता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मायसप। मायसप यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों। वेब विकास में एक मायसप एक वेब पेज या वेब एप्लीकेशन है जो ग्राफिकल इंटरफेस में प्रदर्शित सिंगल नई सेवा बनाने के लिए एक से अधिक सामग्री का उपयोग करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन है दोस्तों, क्रॉलिंग, इंडेक्सिंग और रैंकिंग शब्द किससे संबंधित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी खोजी इंजन, सर्च इंजन से संबंधित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ है, निम्नलिखित में से किस क्लाउड क्लाउड आधारित संरचना में अनेक उपयोगकर्ताओं वाले किसी एकल संगठन द्वारा अनन्य उपयोग करने का प्रावधान है या किसी संगठन, तीसरे पक्ष या दोनों के संयोजन द्वारा स्वामित्व में रखा, प्रबंधित और संचालित किया जा सकता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, निजी क्लाउड, ऑप्शन ए राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 160 है, क्रोम, सफारी और ओपेरा के बीच क्या समानता है, ये सभी क्या हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वेब विचरक, वेब ब्राउजर्स हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इकसठ है, e commerce, e learning, e banking, m commerce आदि निम्नलिखित में से कौन सी सेवाएं हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ई सेवाएं हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ है, केविन सिस्ट्राम और माइक क्रीगर निम्नलिखित में से किसके संस्थापक हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी, इंस्टाग्राम इसका राइट जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ तिरसठ है दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पे आपको फिल करना है, एक ऐसा उपकरण है जो अन्य प्रोग्राम या उपकरणों के लिए कार्यात्मकता प्रदान करता है जिन्हें ग्राहक क्लाइंट्स कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी, सर्वर इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ है, computer के संदर्भ में जिस तरीके से कोई विरोधी सिस्टम में प्रवेश कर सकता है और संभावित रूप से क्षति का कारण बन सकता है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, हमला सतह, attack surface. Next question, question number एक सौ पैंसठ है, रे टॉमलिंसन को किसका श्रेय दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सबसे पहला ईमेल भेजना। सब रे टॉमलिंसन को ईमेल का जनक कहा जाता है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपाय नहीं है जिससे एक वायरस आपके computer को संक्रमित कर सकता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी, प्रलेख और पीडीएफ संचिकाएं फाइल्स बनाना, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ है, ईमेल प्राप्त करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग में आता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इस क्वेश्चन का option D, POP three, P O P three, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ईमेल प्रोटोकॉल ईमेल भेजने और प्राप्त करने की नियम और प्रक्रिया है। पी ओ पी थ्री और आई मैप फोर प्रोटोकॉल का प्रयोग एक ईमेल सर्वर से ईमेल प्राप्त करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ है, computer विज्ञान में ए एस पी का विस्तारित रूप क्या है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी, आवेदन सेवा प्रदाता, ऑप्शन डी, सक्रिय सेवक पृष्ठ, ऑप्शन बी और डी दोनों ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज से संबंधित निम्नलिखित में से किसमें विभिन्न कार्यों का निष्पादन शामिल है, जैसे प्रक्रियाओं का निर्माण, प्रक्रियाओं का निर्धारण, गतिरोध का प्रबंधन और प्रक्रियाओं की समाप्ति। तो राइट जवाब यहाँ पर बनेगा दोस्तों option B, process management, option B right जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर है, स्प्रेडशीट में जटिल गणनाओं को सेट करने का एक आसान तरीका क्या है? तो राइट जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, फंक्शंस।
क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर है, पावर पॉइंट में स्लाइड में हाइपरलिंक डालने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस के इसका सही जवाब बनेगा। पावर पॉइंट में स्लाइड में हाइपरलिंक डालने की शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस के कुंजी होती है दोस्तों। ऑप्शन फर्स्ट दिया गया है कंट्रोल प्लस एच, यहाँ पर दोस्तों दिया गया है। तो कंट्रोल प्लस एच का use find and replace option के लिए किया जाता है। कंट्रोल ए का use all content of page को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर है, एम एस वर्ड में एक कैरेक्टर को आगे ले जाने के लिए किस कीबोर्ड की का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा option D, right arrow, right arrow का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर है, बुक मार्क का उपयोग एम एस वर्ड में किया जाता है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, भविष्य में उल्लेख के लिए डॉक्यूमेंट में एक विशिष्ट स्थानीय टेक्स्ट की पहचान करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फॉर्मेट पेंटर को कई बार क्रमानुसार उपयोग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया करनी चाहिए? तो राइट आंसर बनेगा option C, format painter icon पर डबल क्लिक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पचहत्तर है, एक्सेल 2016 में कॉलम जी और कॉलम एच के बीच तीन कॉलम डालने के लिए आप क्या करेंगे? तो राइट आंसर बनेगा option B, column H select करेंगे और राइट क्लिक करके तीन बार इंसर्ट सेलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर है, एम एस एक्सेल 2016 में निम्नलिखित किस विकल्प द्वारा विंडो को दो भागों में बांटा जा सकता है? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी, व्यू, विंडो और स्लिप्ट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सतहत्तर है, ऑपरेटिंग सिस्टम सारी प्रक्रियाओं की सूचना कहाँ रखता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रोसेस टेबल में। ऑप्शन डी राइट आंसर बनेगा दोस्तों। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोसेस टेबल में सारी प्रक्रियाओं की सूचना रखता है। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोसेस टेबल के द्वारा रिसोर्सेस को मैनेज और कंट्रोल करता है। टेबल्स हर प्रोसेस और रिसोर्सेस के बारे में जानकारी स्टोर करने के लिए महत्वपूर्ण डेटा स्ट्रक्चर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठहत्तर है, एक्सेल में डेटा का डिफॉल्ट संरेखण है, इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, टेक्स्ट लेफ्ट अलाइंड और नंबर राइट अलाइंड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्यासी, आपने अभी अभी विंडोज सेवन computer में जो डिस्क संस्थापित की है उसमें नए खंड बनाने और डिस्क को संरूपित फॉर्मेट करने के लिए आप निम्नलिखित में से किस साधन टूल का प्रयोग करेंगे? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, डिस्क मैनेजमेंट का। क्वेश्चन नंबर 180 है दोस्तों, यहाँ पर किस प्रकार के फाइल का एक्सटेंशन डॉट बैट होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा option D, PC batch file का।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी है, कैलिस्टो, एमटी, एरियल और सेंचुरी विभिन्न प्रकार के क्या हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी, ये फॉन्ट है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बयासी है, निम्न में से कौन सा समूह एम एस एक्सेल के इंसर्ट टैब में मौजूद नहीं है इनमें से? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अनुच्छेद, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी है, निम्नलिखित में से कौन सा computer सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसका उपयोग डेटा संग्रहित करने, व्यवस्थित करने और हेरफेर के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एक्सेल इसका राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरासी है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के computer फाइल को किस प्रकार नाम दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा option B dot X L S. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पिचासी है, माउस, डिस्प्ले, साउंड नेटवर्क और कीबोर्ड की सेटिंग को माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के किस सेक्शन में बदला जा सकता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कंट्रोल पैनल, इसका राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासी है दोस्तों, विंडोज़ 10 को पहले एक पूर्वावलोकन के रूप में निम्नलिखित में से किस दिन जारी किया गया था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी, 1 अक्टूबर 2014 को, इसका राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है एक सौ सत्तासी, एम एस ऑफिस से संबंधित क्वेश्चन नंबर। तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तासी है, विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में फाइल एक्सप्लोरर में फाइल या फोल्डर की खोज के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एफ थ्री यहाँ पे राइट जवाब बनेगा, एफ थ्री। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठासी है दोस्तों, एम एस वर्ड 2016 में डिफॉल्ट रूप से ड्रॉप कैप लेटर या अक्षर की ऊंचाई कहाँ तक होती है? तो राइट जवाब आपको देना है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पैराग्राफ में 3 लाइन तक, आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ नवासी है दोस्तों, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस चुने। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 190 है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में गटर मार्जिन सेट करने के लिए निम्नलिखित स्थितियों में से कौन सा गटर पोजीशन बॉक्स में उपलब्ध है? तो राइट जवाब यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों option B, left and top, option B right जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यानवे है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में निम्नलिखित सेल प्रारूपों में से कौन सा एक्सपोनेंशियल डेटा के लिए उपयोग किया जाना चाहिए? तो राइट जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, साइंटिफिक, इसका राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में मर्ज अक्रॉस विकल्प क्या करता है? तो राइट जवाब यहाँ पर बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब एक मल्टी रो रेंज सेलेक्ट किया जाता है तो यह कमांड प्रत्येक रो के लिए एक मल्टीपल मर्ज सेल का निर्माण करता है। ऑप्शन बी राइट जवाब हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरानवे है, Excel sheets, word processors, web pro browsers किस प्रकार के उदाहरण हैं? आपको बताना है। तो राइट जवाब यहाँ पर बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी, एप्लीकेशन प्रोग्राम है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरानवे है, एक्सेल में सभी फार्मूला निम्नलिखित के साथ शुरू होते हैं। तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, बराबर का चिन्ह। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे है, निम्नलिखित में से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का कौन सा व्यू टेक्स्ट दिखता है जैसे यह हेडर और फुटर के बिना प्रिंटेड फॉर्मेट में दिखाई देता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ड्राफ्ट व्यू में। क्वेश्चन नंबर अगला है एक सौ छियानवे, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में ऑटो फिल्टर विकल्प के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है इनमें से? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी, आप एक समय में डेटा के एक कॉलम पर एक फिल्टर सेट कर सकते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तानवे है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल में क्लिपबोर्ड की सामग्री को पेस्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option B, control plus V का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठानवे है, जब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट के प्रकोष्ठों सेल्स में संख्याएं प्रविष्ट की जाती हैं तो वे पूर्व निर्धारित स्थिति बाय डिफॉल्ट द्वारा होती हैं। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, दाईं ओर संरेखित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ निन्यानवे है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप किसका चयन करके पूर्व निर्धारित उपांत व्यवस्थाओं मार्जिन सेटिंग्स को अनुकूलित कस्टमाइज कर सकते हैं या चुन सकते हैं? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए, लेआउट मार्जिन्स, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 200 है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में स्लाइड पर दिखाई देने वाली सभी सामग्रियों के लिए फॉर्मेटिंग, पोजीशनिंग और प्लेस होल्डर बॉक्स निहित होते हैं। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी, स्लाइड मास्टर, इसका राइट जवाब हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।